हाईगन के तरंग सिध्धान्त के आधार पर हम प्रकाश जूड़ी घटनाओं की यदि व्याख्या करें तो सबसे पहले में ये जानना होगा कि ये तरंग इस समांगी माध्यम इथर में गमन कैसे करते हैं इसके लिए हम जल में उत्पन होने वाली तरंगों को सबसे पहले देखते हैं क्योंकि इन तरंगों को तो हमने देखा ही है एकसर कैसे होता है जल में तरंग? मान लीजिए शान्त जल है बिल्कुल कॉइट काम और इसमें यदि तरंग उत्पन करना हो तो हम या तो इसमें कंकर डाल देते हैं या तो पानी के बून्द भी यदि इसमें गिराए तो इसमें तरंग हमें दिखाई देता है जिनें हम लेहरे भी कहते हैं एक्चुली करण के गिरने से ये बूंद के गिरने से जो डिस्टर्बेंस उत्पन हुआ था ये शांत जल में वही रिपल्स के माध्यम से आगे बढ़ता है ये जो उथल पूथल मची है वो एक निश्चित पैटर में आगे बढ़ती हुई नजर आती है हम देख सकते हैं पह पहले रिपल्स को हम देखें तो ये रिपल्स क्यों उत्पन होते हैं क्योंकि इस शांत जल में डिस्टर्बेंस के कारण सारे कणों में उथल पुथल मच जाती हैं और सारे कण कमपन करने लगते हैं यदि हम किसी पर्टिकूलर रिपल को देखें तो उस रिपल में जितने सबस्क्राइस लिए एक कुछ दुख निर्मान करते हैं यह सकते हैं किसी कण chuड़ समान कला में कुछा सारे कण का एक पत बनाया जाए तो वह बिंदू पत एक के निर्मान करते हैं और आगे और इसा बिंदुपत को हम तरंगाग्र यानिंकि वेफरन्ट के नाम से जानते हैं और यही तरंगाग्र ही है जो आगे गमन करता है। यदि हम कहें जो माध्या में वह समांगी है तो यहenne इज तरंगाग्र एक निश्चित चाल से इस माध्यम में आगे की और गमन करेंगे, ये तरंगाग्र कभी पीछे की और गमन नहीं करता, ये सदय भी आगे की और गमन करता है, ये तरंगाग्र विक्षोप की कारण उत्पन हो रहा है, और इसलिए विक्षोप श्रोथ कैसा है, मतलब जो डिस्टर् यानि कि बिंदू आकार का हो तो यह उस बिंदू श्रोज से हम समान दूरी पर कंपन करने वाले कणों को लें तो यह कंपन भी समान कला में ही कंपन कर रहे होंगे और यह तरंगागर का निर्मान करेंगे तो यह बिंदू से हम समान दूरी चारों तरफ लें पूरे आयतन में ले तो ये तरंगाग्र गोलाकार होगा इसलिए बिंदू विक्षोप का तरंगाग्र गोलाकार होता है लेकिन यही विक्षोप श्रोत बिंदू आकार का ना हो कि एक स्लिट आकार का है उस कंडिशन में स्लिट से हम चारों तरफ दूरिया समान ले जहां पर कण समान कला में कंपन कर रहे होंगे तो यह तरंगाग्र एक बेलनाकार का वक्री प्रिष्ठ होगा जो इस प्रकार दिखाए देगा और यदि हम इस गोलाकार या फिर बेलनाकार तरंगाग्र को देखें जो की असीमित दूरी पर हो तुम देखेंगे कि इनकी जो वक्रता है वो कम होते जाएगी और एक निश्चित भाग पर यदि इनको देखें तो यह गोलाकार यह बेलनाकार तरंगाग्र हमको समतल नजर आते हैं और इस प्रकार एक छोटे से एरिय पर इस कम वक्रता वाले बेलनाकार या गोलाकार तरंगाग्र का भाग वो समतल तरंगाग्र का निर्माण करते हैं यह फिर हम यह कह सकते हैं कि जब विक्षोप शुरोत बहुत ही दूर पर हो तो उसका तरंगाग्र एक समतल तरंगाग्र यानि की प्लेन वेफ्रेंट होता है और इस तरंगागर पर यदि हम कोई लंबवत रेखा खीचे तो ये खीची गई लंबवत रेखा प्रकाश किरण का निर्मान करती है प्रकाश किरण के बारे में इसलिए हमको समझना जरूरी है क्योंकि अभी तक हमने परावर्तन अपवर्तन की घटना की जब व्याख्या की तो हम प्रकाश को एक किरण के रूप में देखते थे और उन किरणों का कैसे अपवर्तन या परावर्तन हो रहा इस चीज़ को हम समझें अब हम तरंगागर यानि कि वेफरंड के अधार पर अपवर्तन परावर्तन और इससे जुड़ी अन्य घटनाओं को समझेंगे तो हम पहले इसको रिलेट कर लेते हैं किरण से तो प्रकाश की रण का निर्मान कब होगा जब तरंगागर पर हम एक लम्वत रिखा खीचेंगे और ये प्रकाश की रण की दिशा इस प्रकाश के उर्जा संचरण की दिशा को बताती है अब हम देखते हैं कि हाइगन के सिध्धान्त के अनुसार ये तरंगाग्र मीडियम में आगे कैसे बढ़ता है यदि हमने कोई एक बिंदू विक्षोब लिया है इसका तरंगाग्र कैसे होगा गोलिये और ये तरंगाग्र आगे किस तरह बढ़ेगा एक्चुली ये तरंगाग्र बहुत सारे कणों का बिंदू पत है जो की समान कला में कमपन कर रहे हैं और यदि इन कणों को हम ध्यान से देखें तो इस तरंगाग्र का प्रते कण एक विक्षोब का श्रोद बनता है मतलब ये फिर से एक नया तरंगाग्र उत्पन कर सकता है तो यदि हम इस तरंगाग्र के बहुत सारे कण को देख रहे हैं ये प्रते कण एक विक्षोब का कारण बन रहा है और यहां से जो विक्षोब उत्पन होगा वो भी समान दूरी पर अगर देखें तो वो समान उर् बिंदू से निकलने वाला तरंगागर आगे क्यों बढ़ रहा है तुम देखें छोटे छोटे बहुत सारे यहां पर और मिकाएं हैं रिपल से जो आगे क्यों बढ़ रही है और यह रिपल्स कहलाते हैं दूतियक तरंगी काएं जिसको हम लोग सेकेंडरी वेवलेट कहते ह जो बड़ा बिंदू पत्था वो तो वेफरंट पर हर वेफरंट के हर कण जो विक्षोप का कारण बन रहे हैं या फिर जो फिर से रिपल या और मिकाएं उत्पन कर सकते हैं वो और मिकाएं या रिपल्स कहलाते हैं दूतियक तरंगी काएं और एक तरंगागर जो है इन द तरंगी काएं यहां पर नजर आ रही हैं इस पर हम कोई इस पर्श रेखिये तल खीजे तो यह स्पर्श रेखिये तल को जब जॉइन करते जाएंगे तो फिर से हमको एक नया रिपल देखने को मिलेगा और यही नया रिपल एक नेक्स्ट तरंगाग्र का एक अगले वेफरंट का निर्मान करता है और इस प्रकार हम देखें तो यह तरंगाग्र आगे की और बढ़ता जाएगा क्योंकि यह तरंगाग्र जो दूसरा हमने पाया है इसमें भी सारे कंड फिर से विक्ष्योब का कारण बनेंगे और इसमें नेक्स्ट दूत्यक तरंगिकाय उत्पन होंगी फिर उस पर हम एक इस परश्रीखी तल का निर्मान करें तो वह नेक्स्ट तरंगाग्र बन जाएगा और यह तरंगाग्र सदय आगे की और बढ़ते हैं पीछे की और नहीं बढ़ते हैं यदि माध्यम समांगी हो तो यह ज प्रकाश तरंगाग्र पूरे ब्रह्मान में फैले हुए एथर में एक निश्चित चाल त्री इंटू टेंट टू पावर एट मीटर पर सेकेंड की चाल से आगे बढ़ता है अब हम हाइगन के तरंग से धान्त के आधार पर प्रकाश के परावर्तन की घटना की व्याख्य तरंगाग्र जिसे हम यहाँ पर ए-बी से दर्शार हैं हुए या ब्लेन वेफ़रणट ए-ब्य इस अपवर्तक प्रिष्ट एख्षर पर किसी कोन्ड से अपतित हो रहा है इस कोन्ड को हम अपतन-कोन कहेंगे परावर्तन के नियम को सिद्ध करने के लिए सबसे पहले हम परावर्तन के नियम को रिकॉल कर लेते हैं अपतन कोण और परावर्तन कोण हमेशा बराबर होते हैं दूसरे नियम के अनुसार अपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलम ये तीनों एक ही तल पर होते हैं तो यहाँ पर हमें इस प्लेन वेफरंट के साथ साथ प्रकाश किरण भी दर्शाना होगा तबी तो हम दूसरे नियम का सत्यापन कर पाएंगे हम जानते हैं किसी भी वेफरंट यानि की तरंगागर पर प्रकाश किरण उसके लंबवत खीची गई रेखा होती है तो यहाँ पर इस AB तरंगागर के लंबवत खीची गई रेखा PA और QB ये प्रकाश किरणों को दर्शारी है अब ये प्लेन वेफरंट AB यदि इस XY परावर्तक प्रिष्ट पर अपतित होता है किसी कोण आई से जिसे हम अपतन कोण कह रहे हैं तो ये अपतन कोण यहाँ पर बनेगा और ये प्रकाश किरण के लिए देखें तो प्रकाश किरण यदि हम यहाँ इस परावर्तक प्रिष्ट पर अभिलंब AN डालें तो इसके बीच में जो कोण बन रहा है ये भी आई होगा यानि कि अपतन कोण इस चित्र को यदि हम ध्यान से देखें तो यहाँ पर जो प्लेन वेफरंट A भी है इसमें मौजूद हर एक कण दुतियक तरंगी काओं को उत्पन करेंगे और जो कण A पर है वो तो इस परावर्तक प्रिष्ट को टच कर चुका है मतलब यहाँ से उसका परावर्तन हो जाएगा और यहाँ से दूसरा वेफरंट यानि की परावर्तित वेफरंट निकलेगा लेकिन जो कण B पर है वो तो अभी इस परावर्तक प्रिष्ट पर नहीं रहा है और जो तरंगाग्र हमने लिया है AB उसका वेग V है तो बी से लेकर सी तक ते की गई दूरी कितनी होगी हम जानते हैं दूरी बराबर होता है चाल इंटू समय इस AB वेफरंट का चाल V है और ये तै की गई दूरी में लगने वाला समय T है तो B से लेकर C तक तै की गई दूरी होगी V इंटू T जब तक B बिंदू से विक्षोब C बिंदू तक पहुशता है उतने ही देर में A बिंदू से होने वाला विक्षोब परावरतन के पश्चात उसी माध्य में वापिस लोट जाएगा और ये वेफ्रंट परावर्तन के पस्चात कहां प्राप्त होगा इसको देखने के लिए हम A बिंदू से VT रेडियस का एक स्फियर खीशते हैं VT रेडियस को क्यों खीचे हमने क्योंकि B से लेकर C तक दूरी VT है और उतने ही देर में जो परावर्तित वेफ्रंट है वो A से उसी माध्य में पार हो चुका है तो यहां पर जो रेडियस होगा स्फियर का वो VT ही लिया जाएगा अब यदि इस स्फियर पर हम एक टैंजन ड्रौ करें एक इसपर्श रेखा ड्रौ करें तो वो दूसरा वेफ्रंट यानि की दूसरा तरंगागर प्राप्त होगा तो हम यहां से एक tangent ड्रॉ करते हैं C तक तो यह रेखा C E यह दर्शाती है परावर्तित वेफ्रेंट को यानि की परावर्तित तरंगाग्र को और इस परावर्तित तरंगाग्र का इस परावर्तक प्रिष्ठ के साथ कोण होगा R यानि यहां पर I आपतन कोण है और R परावर्तन कोण और इन्हीं दोनों कोणों को ही हमको बरावर्त करना है यदि हम परावर्तन के नियम को यहां सिद्ध करना चाहते हैं आ ये ए एलेका हमने क्यों खी जी क्योंकि ये एलीका इस सी एलेका पर लंबवत रेका है यानि कि ये सी वे फ्रंट तरंगागर के लिए प्रकाश किरण को दर्शा रही है तो A, E, यह क्या कहलाएगी? यह परावर्तित प्रकाश किरण होगी. पतलब इस चित्र में हम देखें, तो A, B, आपतित तरंगाग्र है, और C, E, यह परावर्तित तरंगाग्र है. वैसे ही यदि किरणों की रूप में देखें, तो जो P A है वो अपतित किरण है और जो A E है वो परावर्तित किरण है अब हम दो त्रिभूजों को देखते हैं त्रिभूज A B C और त्रिभूज A E C इन दोनों त्रिभूज में कोण A E C और A B C ये दोनों बराबर है क्योंकि ये दोनों ही 90 डिग्री है और AE बराबर BC है और ये दोनो VT के बराबर है और जो AC है वो दोनों त्रिभुजों में common है इसका मतलब त्रिभुज AEC और त्रिभुज ABC ये दोनों ही समरूप है और यदि ये दोनों त्रिभुज समरूप हुए तो कोण I बराबर R होगा और यदि हम किरणों की रूप में देखे तो अपतन कोण बराबर भी परावर्तन कोण होगा और यही परावर्तन का पहला नियम है और इस चित्र में हम देखे तो यह जो अपतित किरण है P A और जो परावर्तित किरण है A E और ये अभिलम、 A, N, ये तीनों एखी तल में हैं यानि कि आपके कॉपी के कागश तल में हैं तो परावरतन का दूसरा नियम भी यहां पर सिद्ग होता है यानि कि हाईगन के तरंग सिध्धान से हम परावर्तन के दोनों नियमों को सिध्ध कर सकते हैं या यू कहे परावर्तन की घटना की व्याख्या कर सकते हैं अब हम हाईगन के तरंग सिध्धान के आधार पर प्रकाश की अपवर्तन की घटना की व्याख्या करते हैं हम जानते हैं कि जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में गमन करती है तो इसके वेग में परिवर्तन हो जाता है और इसी कारण ये अपने मार्ग से विचलित हो जाती है यानि कि बैंड हो जाती है अपवर्तन के नियम के अनुसार अपतन कोन की जिया और अपवर्तन कोन की जिया का अनुपात एक निश्चित राशी होती है जिसे हम उस माध्यम का अपवर्तनांग कहते हैं या फिर एक माध्यम के सापक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांग कहते हैं साथ ही जो अपतित किरण, अपवर्तित किरण और अभिलम ये तीनों एक ही तल में होते हैं तो अब हम हाईगन के तरंग सिधान्त से इन दोनों ही नियमों को सत्यापित करेंगे इसके लिए हम ये दो अलग-अलग माध्यम लेते हैं एक विरल और एक सघन विरल माध्यम का अपवर्तनाग हम mu1 और सघन माध्यम का अपवर्तनाग हम mu2 से दर्शा रहे हैं साथ ही हमने एक वेफरंट लिया है एक तरंगाग्र लिया है AB AB एक समतल तरंगाग्र है जो कि विरल माध्यम में V वेक से गमन करेगा और सखन माध्या में V2 वेक से गमन करेगा मान लेजिए ये समतल तरंगाग्र इस अपवर्तक प्रिष्ट X, Y पर I कोंड से अपतित हो रहा है मतलब यहाँ पर अपतन कोंड I एंगल B, A, Y के द्वारा दर्शाया जा रहा है अब यदि इसको हम किरणों की रूप में देखे हम जानते हैं तरंगाग्र पर खीची गई लमवत रेखा वो प्रकाश किरण को दर्शाती है तो यहाँ पर A-A और B-B ये दो प्रकाश किरण समतल तरंगाग्र A-B को दर्शा रहे है तो यहाँ पर ये जो कोण अभी लंब के साथ बनाया जाएगा ये भी अपतन कोण ही होगा जिसे हम दर्शाएंगे A-से इस चित्र में हम देखें तो इस समतल तरंगाग्र A-B में A पर मौजूद करण वो इस अपवर्थक प्रिष्ट पर स्ट्राइक कर चुका है लेकन B पर मौजूद करण वो अभी भी अपवर्थक प्रिष्ट से दूर है उसे कुछ दूरी तै करनी इस अपवर्थक प्रिष्ट में पहुँचने के लिए मान लीजे उसे इस अपवर्थक प्रिष्ट में पहुचने में T समय लगता है तो उसके द्वारा तै की गई दूरी यानि कि B C बराबर होगा V1 इंटू T हम जानते हैं दूरी बराबर होता है वेग इंटू समय और इस पहले माध्यम में वेग V1 था और लगने वाला समय T यानि कि सखन माध्यम में प्रवेश कर जाएगा अब यह वेव फ्रंट कहां पर बनेगा इसको बताने के लिए हम इस ए बिंदू से V2 इंटू T त्रिज्य का एक स्फियर बनाएंगे V2 इंटू T क्यों लिए क्योंकि हम T समय पर कितनी दूरी तै की गई है यह देखना चाहते हैं और सखन माध्यम में वेव वी टू है इसलिए हम इतनी ही त्रिज्य का स्फियर बनाएंगे और जब इस स्फियर पर हम एक स्पर्ष रेखिये तल खीचेंगे तो वो तल दुदियक तरंगाग्र का निर्मान करेगा यानि कि अपवर्तित तरंगाग्र का निर्मान करेगा इस चित्र में हम देखें तो EC यह अपवर्तित तरंगाग्र है इसलिए कोण ACE यह अपवर्तन कोण कहलाएगा और यदि इसको हम लोग प्रकाश कीरण के रूप में देखें तो इस समतल तरंगागर एसी पर यदि हम एक लमवत रेखा खीचे यानि कि A बिंदू से आगे बढ़ाएं तो A E ये प्रकाश कीरण है जो कि अपवर्तित कीरण को दर्शाती है इसलिए यहाँ पर जो कौन बन यह भी अपवर्तन कोण ही है अब हमको अपवर्तन का पहला नियम सिद्ध करना यानि के स्नेल का नियम तो हम इस त्रिभूज A B C में देखें साइन आई बराबर होगा बीसी अपॉर अपॉरसाइन गौल निकालने के लिए में इस दूसरे त्रिभूज को देखते हैं तुझभूज ए सी ए इस त्रीभूज में साइन आर बराबर होगा ऐ अपान ऐसी का मात होगा वी 2 इंटू टी अपाने सी면 साइन आई-साइन इंडू इंटू इंटू आपन में एक नियत राशी पी cancels का वेग एक माध्यम में नियत रहता है अब इसी समीकरण में मैं नियूम्रेटर और डिनोम्रेटर को सी से भाग दो यानि कि निर्वात में प्रकाश के चाल से भाग दो तो यह समीकरण ऐसा बन जाएगा वीवन अपॉन सी अपॉन वीटू अपॉन सी और हम जानते हैं कि निर्वात में प्रकाश की चाल और माध्यम में प्रकाश की चाल का अनुपात उस माध्यम के अपवर्तनां के बराबर होता है तो यहाँ पर यह उल्टा है इसने हम लिखेंगे वन अपॉन मुवन डिवाड़ेड बाई वन अपॉन मुवन और यह समीकरण बन जाएगा साइनाई अपॉन साइनार इक्वल टू मुवन अपॉन और यह दो माध्यम के अपवर्तनांकों की तुलना है इसे हम दर्शाते ह यानि कि पहले माध्यम के साब एक्षे दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक और यही अपवर्तन का पहला नियम है यानि कि स्नेल का नियम मुव बराबर साइनाई अपॉन साइनार और इस चित्रकौम ध्यान से देखें तो यहाँ पर जो अपतित किरण अभिलम और अपवर् अब यहां से हम अपवर्तन से जुड़े कुछ और निश्कर्ष भी निकाल लेते हैं यदि प्रकाश वीरल से सघन माध्य में प्रवेश कर रही हो यानि म्यूवन का मान म्यूटू से कम हो उस कंडिशन में साइन आर का मान साइन आई से कम होगा और साइन आर का मान साइन आई से कम है इसका मतलब जो अपवर्तित किरण है वो अभी लंब के पास जुगेगी और ऐसा ही होता है जब प्रकाश वीरल से सघन माध्य में प्रवेश करती है तो वो अभी लंब के पास जुगती है यदि प्रकाश सघन से वीरल माध्य में अपवर्तन के पश्चात अभी लंब से दूर जुकेगी और इस परिखटना से प्राप्त इस समीकरण को यदि हम देखे वीवन अपन वीटू इक्वल टू साइन अपन साइन आर इक्वल टू म्यू टू अपन म्यू वन और यदि प्रकाश वीरल से सघन माध्य में गमन कर र वीरल माध्य में प्रकाश का वेग अधिक होगा और सघन माध्य में प्रकाश का वेग कम होगा जो की वास्तविक परिस्थितियों के अनुकूल है